सभी को नमस्कार, सभी का हार्दिक स्वागत एक बार फिर से आपके अपने परिवार Class Hub YouTube चैनल में। हरियाणा आज की ताजा खबरें, HSSC CET exam date, police भर्ती, STAFF NURSE, MPHW, अन्य कई भर्ती से जुड़ी हुई खबरें आज हम देखने वाले हैं। आइए एक एक करके जानते हैं बड़ी अपडेट। सबसे पहले देखते हैं पुलिस भर्ती यानी सिपाही भर्ती के पेपर लीक मोहम्मद अफजल डार की जमानत याचिका खारिज कर दी गई है। सिपाही भर्ती पेपर लीक मामले में जेल में बंद आरोपी मोहम्मद अफजल डार की जमानत याचिका कोर्ट ने रद्द कर कर दी है। अगली बड़ी अपडेट देख लेते हैं। नेक्स्ट बड़ी अपडेट क्या है? अगली बड़ी अपडेट, दूसरे से सिपाही भर्ती की परीक्षा दिलवा हुआ पास, आरोपी किया गया है काबू। सिपाही भर्ती परीक्षा में खुद के स्थान पर दूसरे को परीक्षा दिलवाकर पास होने वाले अभ्यर्थी को कैथल पुलिस की स्पेशल डिडक्टिव यूनिट ने गिरफ्तार कर लिया है। उसके कब्जे से आरोपी का मूल आधार कार्ड भी बरामद किया गया है। बारह लाख रुपए में आगरा के राहुल से दिलवाया था पेपर। अगली बड़ी अपडेट जान लेते हैं। हरियाणा पुलिस पुरुष सिपाही पीएसटी में असली के स्थान पर उनतालीस युवा दौड़ लगाने के लिए पहुंचे, ऐसा बताया है एचएसएससी चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी जी ने। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के मुस्तैदी से धरे गए पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर एक को गिरफ्तार कर दिया है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की लिखित परीक्षा का पेपर लीक होने, उम्मीदवार के स्थान पर दूसरे व्यक्ति के बैठने, पेपर आउट करने जैसी घटनाएं तो हो ही रही हैं, मगर पुलिस भर्ती में असली उम्मीदवार के स्थान पर दूसरे युवा की दौड़ से दौड़ लगाने के लिए पहुंचने की घटनाएं भी सामने आई। यह तो हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की मुस्तैदी थी कि ऐसे उनतालीस युवा पकड़े गए हैं। आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी व सदस्य ने बताया है कि कंबोज पुलिस सिपाही भर्ती के पीएसटी फिजिकल स्क्रीनिंग के समय मौके पर अलग-अलग समय मौजूद रहते थे। पंचकुला के सेक्टर तीन स्थित ताऊ देवीलाल स्टेडियम के बाहर पीएसटी हुआ था। पंचकुला पुलिस ने तीन जनवरी को गिरफ्तार किया। बायोमेट्रिक टेस्ट के समय पकड़े गए, ऐसा भोपाल सिंह खदरी जी ने बताया है। ये पूरी अपडेट आप देख सकते हैं यहाँ पर। अगली बड़ी अपडेट जान लेते हैं। नेक्स्ट बड़ी अपडेट देखिए क्या क्या है। फरवरी में सीईटी लेने की है तैयारी। आयोग सामान्य पात्रता परीक्षा सीईटी फरवरी माह में कराने की योजना तैयार कर रहा है। इसके लिए आयोग की दिल्ली की एजेंसियों से भी बैठक हो चुकी है। आठ जनवरी को फिर से इस मामले को लेकर बैठक है। इधर कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए भी परीक्षा को आगे पीछे करने पर विचार चल रहा है। जहां तक मुझे लग रहा है फरवरी में बिल्कुल आयोग विचार जरूर कर रहा है, लेकिन ऐसा हो पाना मुश्किल से भी मुश्किल काम लग रहा है। जहां तक हमें उम्मीद है कि सीईटी की परीक्षा मई या जून तक जरूर खिंच जाएगी। इतना लंबा समय कम से कम लग सकता है। ये आयोग सिर्फ आसार लगा रहा है, मीटिंग पे मीटिंग हो रही है कि फरवरी में सीईटी की तैयारी की जाए, लेकिन ऊपर से कोरोना काल भी है, ऐसे में संभावनाएं कम ही दिखती हैं कि फरवरी में सीईटी हो जाए।
20 जनवरी तक सिपाही पुलिस की पीएसटी चलेगी। इसके बाद उन श्रेणियों को परिणाम जारी किए जाएंगे जिनमें सामाजिक आर्थिक आधार पर अंक शामिल नहीं। ये बात मैं पहले भी बता चुका हूं वीडियो में। आयोग तेजी से परिणाम जारी करने के लिए पूरी रणनीति तैयार कर ली है। मार्च तक बाईस हजार पदों के परिणाम जारी कर दिए जाएंगे, भोपाल सिंह खदरी HSSC चेयरमैन द्वारा बताया है। तो वहीं छियासी श्रेणियों के साढ़े सात सौ अभ्यर्थियों ने अपना दावा वापस ले लिया था और इन्हीं में अब जो आपके रिजल्ट आने, फाइनल रिजल्ट आने शुरू हो जाएंगे बीस जनवरी के बाद। बीस जनवरी के बाद आपके फाइनल रिजल्ट शुरू हो जाएंगे, जैसा आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। इन्हीं में से staff nurse, MPHW, LM, VLDA और लैब टेक्नीशियन, जूनियर ड्राफ्टमैन आदि के भी रिजल्ट जारी कर दिए जाएंगे। तो बीस जनवरी के बाद रिजल्ट शुरू कर दिए जाएंगे और मार्च से पहले पहले यानी कि आपके सारे रिजल्ट घोषित कर दिए जाएंगे, छब्बीस हजार सात सौ चार पदों के परिणाम। आगे चलते हैं, अगली बड़ी अपडेट जान लेते हैं। ये कुछ वैकेंसी निकली हैं, आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो फॉर्म अप्लाई कर दीजिएगा। पंद्रह जनवरी से चार फरवरी तक आप फॉर्म भर सकते हैं, ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। विधि अधिकारी ग्रेड बी की दो वैकेंसी, प्रबंधक तकनीकी सिविल की छः वैकेंसी और प्रबंधक तीन, लाइब्रेरी एक, वास्तुकार ग्रेड एक और पूर्णकालिक अनुबंधन एक वैकेंसी निकली है। अगली बड़ी अपडेट जान लेते हैं। सीएम से नहीं मिला गेस्ट टीचर को समय, तो मंत्री ने दिया जल्द मिलवाने का आश्वासन, क्योंकि गेस्ट टीचर भी कुछ मांगों पर मंत्री से बन चुकी सहमति, लेकिन कई मांगों पर सीएम से होनी है इनकी बातचीत। अगली बड़ी अपडेट, नियम एक सौ चौंतीस से निजी स्कूलों में फ्री शिक्षा के लिए दर दर भटक रहे अभिभावक व विद्यार्थी, रिजल्ट के बीस दिन बाद भी नहीं मिला दाखिला, सड़कों पर पेरेंट्स, do दफ्तर पर जड़ा ताला। अगली बड़ी अपडेट, सरकार बोली काउंसलिंग शुरू होने दें, सुनवाई जनवरी सुनवाई जारी रहेगी। ओबीसी व ईडब्ल्यूएस कोटे पर सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में आज भी सुनवाई है। तो ये थी आज की कुछ बड़ी अपडेट। यूं ही अपडेट जानना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबाइए और वीडियो को लाइक शेयर करना भूल गए हैं तो अवश्य कीजिए। Thanks for watching this video.